हेलो स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो में हमने सीखा था why the value of pi is equal to twenty two upon seven. आज हम जानेंगे why the formula of circumference is two pi r. Circumference का फॉर्मूला 2 pi r कैसे बना, ये हम सीखते हैं। Why circumference is equal to two pi r. तो हम, हमने पिछली वीडियो में जो सीखा था कि पाई की वैल्यू 22 अपॉन सेवन क्यों होता है, वो हमने इसमें आपको बताया था कि circumference और डायमीटर, circumference और डायमीटर का जो रेशियो है वो है 22 अपॉन सेवन। यदि किसी भी सर्कल का डायमीटर सेवन होगा तो उसका circumference 22 सेंटीमीटर होगा। अब इसी को हम आगे और सिंप्लीफाई करेंगे कि circumference की जो फॉर्मूला है वो 2 pi r कैसे आया। तो लिखेंगे हम आगे फिर से circumference अपॉन डायमीटर को लिख सकते हैं हम टू आर। इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक जो सेंटर से होके जाता है डायमीटर कहलाता है, और ये ओ से लेके यहाँ तक हम डायमीटर का नाम यहाँ ए बी रख रहे हैं। ए बी इसके रेडियस का डबल है, रेडियस है ओ बी या ओ ए। ओ बी थ्री पॉइंट फाइव होगा तो ए बी होगा सेवन सेंटीमीटर। तो हम डायमीटर के स्थान पर लिखेंगे two R is equal to twenty two upon seven के स्थान पर लिखेंगे हम पाई। अब इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका न्यूमरेटर के स्थान पर पाई है, डिनोमिनेटर नहीं है, तो हम डिनोमिनेटर यहाँ वन लिख लेते हैं। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम circumference को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा circumference ही रहेगा इज इक्वल टू, अब टू आर से हमने पाई को मल्टीप्लाई करेंगे, two multiply r multiply pi. इसको और सिंप्लीफाई करेंगे हम आगे, circumference is equal to two, अब लिखेंगे हम पहले पाई, फिर लिखेंगे हम आर। इसके सीक्वेंस को हमने चेंज कर लिया, 2 pi r. अब ये टू आर डायमीटर होता है, इसको हम पाई डी भी कहते हैं, पाई डी। टू और आर को यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो डी आएगा, पाई के स्थान पर पाई और टू आर को मल्टीप्लाई करेंगे हम इन दोनों को तो आएगा डी। तो हमारा फॉर्मूला बन गया circumference is equal to two pi r. तो ये फॉर्मूला कैसे बना इसकी जानकारी हमने आपको दी इस वीडियो में।
आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो में हम जानेंगे Area of circle is होता है पाई आर स्क्वायर. क्यों होता है पाई आर स्क्वायर, उसको हम प्रूफ करने, करेंगे अगली वीडियो में। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.